Jiya Shankar ने बाहर आके भी गेम खेलनी चाहिए है और वो Manisha Rani और अभिषेक मल्हान के रिश्ते पे अब उंगली उठा रही है। तो जवाब देना तो बनता है। आखिरकार काफ़ी सारे जवाब वो दे रही है और जवाबों में सवाल भी जो है वो पूछ रही है। तो हमारा क्या काम है? हम उनको जवाब दें और Manisha Rani के लिए खड़े रहें। Manisha Rani के लिए, अभिषेक मल्हान के लिए या एल्विश के लिए कोई कुछ बोलेगा तो भाई सबसे पहले तो मैं ही खड़ी होंगी। हालाँकि उनकी फैमिली भी खड़ी है, बट हम लोग और आप लोग दिल से जो है इनके साथ जुड़े हैं। तो जो Jiya Shankar है काफ़ी सारी चीज़ें कर रही है बाहर आने के बाद, लगातार जो है मनीषा को टारगेट भी कर रही है और अभिषेक को सपोर्ट कर रही है और बोल रही है कि वो बहुत क्लोज है, यानी कि उसके फैंस जो है अभिषेक के फैंस जिया को अभी भी सपोर्ट करें। एल्विश को बहुत दिल से अच्छा बोल रही है कि एल्विश के फैन जो है उसको सपोर्ट करे, ट्रोल ना करे। पर वहीं पर Manisha Rani के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें जो है बोलती हुई नज़र आ रही है, जहां पर हाल ही में ही हुए एक इंटरव्यू में उन्होंने एक वर्ड यूज़ किया है कि क्या क्यों बोला मेरे करेक्टर पे, क्या Manisha Rani की, क्या मैं Manisha Rani की तरह हर किसी से फ्लर्ट करती हूँ? अभिषेक मनीषा को छोटी बहन बोलता है, उसके प्रॉक्सिमिटी ने प्रॉक्सिमिटी क्या किसी को दिखाई नहीं दी, कि उनकी क्लोजनेस किसी को दिखाई नहीं दी? भाई यहाँ पर आप बहुत बार Jiya Shankar, आप बहुत बार इस घर में अच्छी बन अच्छी बनी, आपने अच्छी चीज़ें भी की, पर आपकी अच्छी चीज़ें किसी को दिखाई इसीलिए नहीं दी क्योंकि आप वो करना चाहती थी, आपने वो दिल से नहीं किया, आपका वो नेचर नहीं था। आपने मनीषा को देख के मनीषा के जैसा बनना चाहा, मनीषा के साथ अपने आप को कंपेयर क्यों कर रही हो? मनीषा जो है दिल से अच्छी है, मनीषा अपने आप वो चीज़ें करती है, उसके नेचर से वो चीज़ निकलती है। लास्ट लास्ट में तो आप जो है Jiya Shankar मनीषा के साथ भी अच्छी हो गई थी और मनीषा के जैसा फ्लर्ट करना आपने शुरू किया था। हालांकि आपने जदादिद के साथ भी फ्लर्ट किया है, पर लास्ट में जब सलमान खान ने ये क्लियर करना चाहा क्योंकि बाहर बहुत सारी गंदी बातें हो रही थी, तब आपने सोचा कि भाई उन्होंने बोला है तो अब तो मैं इसको बोल दूं कि फादर फिगर है ये मेरा, और फिर आप लग गई अभिषेक मल्हान के पीछे। लोगों को वही दिखता है ना जो आप दिखाती हैं। तो आप ही के दोस्तों ने भी बोला था कि भाई अविनाश से ये प्यार में पड़ गई है, तो आपकी बॉडी लैंग्वेज से सब चीज़ें पता चली थी। और मनीषा के साथ तो आप कंपेयर ना ही करें। और जब लोगों को पता चला कि भाई ये एक दूसरे को भाई बहन मानते हैं, तो भाई बहन ऐसे ही लड़ते हैं, ऐसे ही सब चीज़ें होती हैं। आप भाई बहनों के घर पे जाके देखिए, भाई बहनों से पूछिए कि ऐसी हरकतें भाई बहन करते हैं या नहीं। तो ये चीज़ें जो हैं भाई बहनों के ऊपर उठाने वाली उंगली तो है ही नहीं, उल्टा आप ही के ऊपर उठने वाली है। तो एक उंगली आप किसी के ऊपर उठाएंगे तो तीन उंगलियां आपके ऊपर उठेंगी। तो ये एक्चुअली में कहावत आपके ऊपर पूरी सूट होती है।
अब जो मनीषा के फैंस हैं, उनकी ज़ुबानी मैंने बोला है और मनीष Jiya Shankar को जवाब दिया है तो कितने खुश हुए हैं यार, आप कभी अपनी खुशी भी दिखाइए। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।